Porsche और Tesla को टक्कर देने के लिए सू सात ईवी का बाहरी रंग एक्वा ब्लू है। टेक दिग्गज ने इस साल के अंत में लॉन्च और डिलीवरी से पहले सू सात इलेक्ट्रिक कार के बारे में अधिक जानकारी भी दी है। Xiaomi का वादा है कि सू सात अपने प्रदर्शन के मामले में Porsche और Tesla को टक्कर दे सकता है। Xiaomi ने संकेत दिया है कि सू सात इलेक्ट्रिक कार की डिलीवरी इस साल अप्रैल से चीन और अन्य बाजारों में शुरू हो सकती है। कंपनी की योजना मार्च तक एसयूवी सात की लगभग दो शून्य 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 यूनिट्स का उत्पादन करने की है। इसकी जुलाई तक अपनी उत्पादन क्षमता बढ़ाकर लगभग दस हजार करने की भी योजना है। MWC 2024 इवेंट के दौरान Xiaomi ने सू सात इलेक्ट्रिक कार के टॉप लाइन संस्करण का भी खुलासा किया, जो अधिक शक्ति और बेहतर प्रदर्शन का वादा करता है। स्पेसिफिकेशन Xiaomi SU7 Max, जो पिछले साल अनावरण की गई इलेक्ट्रिक कार के मानक संस्करण से ऊपर होगा। छह सौ तिहत्तर एचपी की पावर और 838 एनएम का पीक टॉर्क पैदा करने में सक्षम है। इलेक्ट्रिक कार का मानक संस्करण दो सौ निन्यानवे एचपी और तीन सौ चौहत्तर एचपी के बीच पावर आउटपुट पैदा करता है, जबकि पीक टॉर्क आउटपुट 635 एनएम तक जाता है। मानक संस्करण के लिए उपयोग किए गए वी छह और वर्सेस छह इंजन के बजाय Xiaomi SU7 के मैक्स संस्करण के लिए वी आठ एस इंजन का उपयोग करेगा। बैटरी और रेंज टेक दिग्गज का वादा है कि Xiaomi SU7 Max एक बार चार्ज करने पर 1200 किलोमीटर से ज्यादा चलने में सक्षम होगा। यह इनहाउस विकसित सीटीबी सेल टू बॉडी तकनीक से लैस होगा, जो बैटरी को वाहन में एकीकृत करता है।